नमस्ते सभी को। आज हम लोग संस्कृत का पूर्णवाचक शब्दाः इसके ऊपर चर्चा करेंगे। इससे पहले मैं एक वीडियो डाला था, उसमें आ, लिंग और वचन के अनुसार संख्यावाची शब्दों का प्रयोग कैसे करते हैं, इसके ऊपर हम लोग चर्चा किए थे। आज अभी जो मैं चर्चा करने जा रहा हूँ वो है, ये भी संख्यावाची शब्द है, लेकिन इसमें लिंग के अनुसार और वाक्य के अनुसार कैसे प्रयोग होता है वो हम लोग आज इस पाठ में हम लोग चर्चा करेंगे। जैसे कि देखिए, बाएं तरफ संख्यावाची का संकेत चिन्ह यहाँ लिखा है और पहले लिखा है पुंगलिंगे, दूसरा लिखा है स्त्रीलिंगे और तीसरा लिखा है नपुंसकलिंगे। इसमें हम ध्यान देंगे, जैसे पुंगलिंगे अगर वाक्य को प्रयोग करना है तो कैसे करेंगे। प्रथमः बालकः आगच्छति, ऐसे कर्ता यहाँ जिस लिंग में है और जिस वचन में होगा उसका संख्यावाची शब्द भी उसी लिंग और उसी वचन में होगा। इसीलिए बालकः प्रथमा विभक्ति एक वचन, इसलिए प्रथमः बालकः, पहला बालक आ रहा है, प्रथमः बालकः आगच्छति। इसी तरीका से स्त्रीलिंग में प्रथमा बालिका आगच्छति। ऐसे ही नपुंसक लिंग में जिसका लिंग नहीं है, मतलब निश्चित नहीं है, ना वो पुरुष पुरुष पुरुषवाची शब्द है ना वो स्त्रीवाची शब्द है। जैसे प्रथमं फलम, प्रथमा महिला और प्रथमः बालकः, ऐसे करके द्वितीयः बालकः। जैसे सोचिए कोई पंक्ति के आकार से खड़ा है सामने, तो द्वितीय बालक को बुलाना है तो द्वितीयः बालकः आगच्छति, ऐसे द्वितीया महिला आगच्छति, द्वितीयं फलम आनयति, ऐसे प्रयोग होगा। मतलब लिंग के अनुसार पूर्णवाचक संख्यावाचक शब्द भी वैसे ही प्रयोग होगा। तृतीयः बालकः, तृतीया महिला, तृतीयं फलम, तृतीयं फलम खादामि, तृतीया महिला आगच्छति, तृतीयः बालकः गच्छति, चतुर्थः बालकः आगच्छति। चतुर्थी महिला आनयति। चतुर्थी महिला जलम् आनयति। चतुर्थं फलं मधुरम् अस्ति। ऐसे करके संस्कृत में हम लोग वाक्य प्रयोग कर सकते हैं। ऐसे पंचमः पंचमः जनः आपणं गच्छति। पंचमः जनः यानी पाँच नंबर का जो आदमी है वो मार्केट जा रहा है। पंचमः जनः आपणं गच्छति। पंचमी महिला गृहे तिष्ठति। पांचवा जो महिला है वो घर में रह रही है, ऐसे करके। पंचमं फलम वृक्षे अस्ति। पांचवा फल वो पेड़ में है। मतलब ऐसे करके हम लोग बहुत तरीका से नया नया संस्कृत का वाक्य बना सकते हैं। षष्ठः षष्ठः गजः छठवां हाथी षष्ठी सेविका क्रमिक संख्या छः का सेविका। फिर यहाँ देखिए षष्ठम षष्ठम पर्णम षष्ठम पर्णम पत्ता नंबर छः। सप्तमः बालकः, सप्तमी महिला सप्तमं फलं, सप्तमं गृहं, सप्तम, ऐसे करके हम लोग यूज़ कर सकते हैं। सप्तमः शिक्षकः, सप्तमी शिक्षिका, सप्तमं कोई भी एक नपुंसकलिंग शब्द बोल देने से हो जाएगा। सप्तमं पत्रं, सप्तमं पत्रम्, एतत् मम सप्तमं पत्रम् अस्ति। अष्टमः मम अष्टमः मित्रः, अष्टमः मित्रं, ऐसे करके एषः मम अष्टमः भ्राता, ऐसे करके। अष्टमी अष्टमी माता, अष्टमी बालिका, अष्टमी महिला, अष्टमं फलम्, अष्टमं फलं कटुः अस्ति, ऐसे करके। नवमः नवमः बालकः, नवमः छात्रः, नवमी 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 शिक्षिका, नवमी बालिका, नवमी सेविका, नवमी सेविका कुत्र अस्ति, ऐसे करके प्रश्नों भी पूछ सकते हैं हम लोग। नवमं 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 फलं सुमधुरम अस्ति, नवमं फलं सुमधुरम अस्ति, ऐसे करके हम लोग पूरणवाचक शब्द यानी वाक्य में कर्ता जिस लिंग में रहेगा उसका जो संख्यावाची पूरणवाचक शब्द होगा वो भी उसी लिंग में रहेगा। हाँ, दशमः दशमः बालकः गच्छति, दशमः बालकः पठति, दशमी बालिका पठति, दशमं फलम् आनयतु, मतलब दश फलम नपुंसकलिंग इसलिए दशमम। बालिका ये दसवां बालिका है तो दशमी बालिका, दशमा बालिका नहीं बोल सकते हैं। हाँ, दशमी दशमी बालिका बोल सकते हैं, दशम दशमः बालिका नहीं बोल सकते, दशमं बालिका नहीं बोल सकते। तो ये साधारण एक विषय है जो हम सब लोगों को जानना चाहिए। ऐसे करके हम लोग ये सीखेंगे। ये वीडियो मुझे लगता है ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। तो आज इतना ही, पुनर्मिलामः।